हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Angreji Academy में। दोस्तों, कर्मचारी चयन आयोग द्वारा जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, स्पेशली आपके सिलेबस में ही हमने फाइंड आउट किए हैं, वो हम यहाँ पे वन टू वन एक्सप्लेन करेंगे, उनका आंसर आपको समझाएँगे। आपको आइडिया लगाना है और निश्चित रूप से इनमें से आपके क्वेश्चन जो है कर्मचारी चयन आयोग बोर्ड है वो क्या करता है, रिपीट करता रहता है और हैं आपके सिलेबस के ही क्वेश्चंस। ठीक है डियर, देखिए पहला क्वेश्चन है आपका, चारकोल चित्रांकन कला प्रदर्शनी का आयोजन किस संस्थान द्वारा किया जाता है? तो देखिए दोस्तों, पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर है, उसके द्वारा चारकोल चित्रांकन कला प्रदर्शनी का आयोजन किया जाता है। तो इसमें आंसर क्या आ गया? ए आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राजस्थान के मुख्यमंत्री ने ग्रामीण पर्यटन इकाइयों को रिप्स 2019 के लाभ दिए जाने के प्रस्ताव का, रिप्स 2019, तो ये रिप्स योजना का पूरा नाम पूछा है। ये रिप्स जो योजना है, ठीक है, ये है किससे संबंधित, ये भी देखो आपको ध्यान रखना है। इसमें ध्यान क्या रखना है, ग्रामीण पर्यटन इकाइयों को बढ़ावा देने के लिए। ठीक है, तो ये रिप्स योजना का पूरा नाम क्या है? राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना। ठीक है, तो इसमें क्या आ गया आपका, डी आ गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का हमने यहाँ पे सिलेक्शन किया है और ऑलमोस्ट आपको सारे रिपीट करने हैं, याद करने हैं। Rajasthan domestic travel mart RTDM, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। आरटीडीएम का आयोजन राजस्थान के किस जिले में किया गया है? तो आरटीडीएम उनका जयपुर जिले में इनका आयोजन किया गया है। ठीक है, यहाँ पे नेक्स्ट आता है आपका, हाल ही में मई 2022, घटना कब की है? मई 2022 की। मुख्यमंत्री ने किस जिले से तीन नई तहसील खोलने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? देखिए ये क्वेश्चन रिपीट होने वाला नहीं है, ठीक है, वैसे इसमें आया है तो हमने दे दिया इसको। तो यहाँ पे जोधपुर, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ें हैं वो बार-बार बनती रहती हैं, अभी लेटेस्ट भी किया है इन्होंने। ठीक है, तो ये वाला जो है क्वेश्चन करंट का है। वैसे आप वापस इसको देखना, अभी नई जो चीज़ें है ना वो वापस घोषणा की है मुख्यमंत्री ने। अप्रैल 2022 तक राजस्थान में कुल कितनी संपत्तियों को हेरिटेज प्रमाण पत्र जारी किए जा चुके हैं? अप्रैल 2022 तक कितनी हेरिटेज, तो एक सौ तिरालीस हेरिटेज प्रमाण पत्र जारी किया जा चुका है। राजस्थान की कुल जो संपत्ति है ना कितनी है, 143 संपत्तियों को हेरिटेज विरासत जो है ना, ठीक है, उसको जो सर्टिफिकेट है वो जारी किया जा चुका है। राजस्थान में टिड्डी नियंत्रण पुस्तक, तो ये तो हमने शायद रिपीट भी किया होगा, ये लालचंद कटारिया ने क्या किया है, इस पुस्तक का विमोचन किया है।
राजस्थान को फिल्म, देखिए यहाँ पे है, फिल्म डेस्टिनेशन के रूप में विकसित करने के लिए किस नीति को मंजूरी दी गई है? डेस्टिनेशन का मतलब क्या होता है? अपनी मंजिल होती है वैसे। तो फिल्म डेस्टिनेशन के रूप में विकसित करने के लिए किस नीति को मंजूरी दी है? तो यहाँ पे क्या आ गया आपका आंसर इसमें, राजस्थान फिल्म पर्यटन प्रोत्साहन नीति 2022। ठीक है, इसमें क्या आ गया? सी, राजस्थान फिल्म पर्यटन प्रोत्साहन नीति। ये थोड़ा आपको ध्यान में रखना है, इसको रिपीट हो सकता है ऐसा क्वेश्चन। नेक्स्ट है, जुलाई 2022 भारत सरकार द्वारा उत्सव पोर्टल, कौन सा पोर्टल? उत्सव पोर्टल, वेरी इंपॉर्टेंट है देखिए भाई ये भी। उत्सव पोर्टल पर जारी सूची में राजस्थान को कौन सा स्थान मिला है? तो राजस्थान को प्रथम स्थान मिला है। भारत सरकार ने उत्सव पोर्टल के थ्रू और वो सूची जारी की है, तो प्रथम स्थान किसका है? राजस्थान का। निम्न में से कौन सा राजस्थान के से संविधान सभा के सदस्य नहीं थे? तो वो ये जो क्वेश्चन है ना, ये बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चन है और निश्चित रूप से इसमें आपको एक ऑप्शन जो है वो रॉन्ग दे देगा और बाकी क्या करेगा, नहीं थे पूछा है, कई बार थे ऐसा पूछ लेता है। तो इसमें क्या आ गया आपका, जो जे बी कृपलानी है वो नहीं थे, ये संयुक्त प्रांत से थे, जे बी कृपलानी थे। बाकी जयनारायण व्यास, हीरालाल शास्त्री, वीटी कृष्णमाचारी, ये राजस्थान से संविधान सभा के सदस्य रहे हैं। नेक्स्ट है, यदि कोई पंचायत राजस्थान संस्था अपनी अवधि समाप्त होने से पूर्व भंग हो जाती है, पंचायती राज संस्था की बात कर रहा है, पंचायती राज संस्था आपके सिलेबस में है, उसका निर्वाचन, तो उसका निर्वाचन क्या होता है, विघटन से छह माह के अंदर, ठीक है, विघटन के छह माह के अंदर अंदर चुनाव होने जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरीश चंद्र माथुर राजस्थान राज्य लोक प्रशासन संस्था, कौन सी संस्था का नाम क्या है? हरीश चंद्र माथुर राजस्थान राज्य लोक प्रशासन संस्था। इसका प्रमुख कार्य क्या है? इसका प्रमुख कार्य है ट्रेनिंग देना, प्रशिक्षण देना। नेक्स्ट है, राजस्थान से अधिकतम चार बार राज्यसभा के लिए कौन निर्वाचित हुए? चार बार राज्यसभा के लिए कौन निर्वाचित हुए? तो इसमें क्या आएगा, रामनिवास मिर्धा, वो चार बार। ये क्वेश्चन भी बार बार रिपीट होने वाले हैं, ठीक है। इसमें जो है आपका चुनाव से रिलेटेड है, तो इनको देखना है कि कौन दो बार हुआ है, कौन तीन बार हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा एक बार इनको रिपीट कर लेना आप। जिला कलेक्टर किस सेवा का सदस्य होता है? तो जिला कलेक्टर आपको सबको पता है, भारतीय प्रशासनिक सेवा। कई बार देखिए वैसे आपको ये पूछा ना कि इंग्लिश में पूछे कि आई ए एस, तो ये कलेक्टर क्या होता है, आई ए एस होता है, ठीक है। बट ये हिंदी में ऐसे दे देना, भारतीय राजस्व सेवा, राज्य सिविल सेवा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको अटपटा महसूस होता है। तो यहाँ पे क्या आ गया, भारतीय प्रशासनिक सेवा, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, कलेक्टर उसी का सदस्य होता है।
डूंगरपुर स्थित नौलखा बावड़ी, तो यहाँ पे नौलखा बावड़ी किसने बनाया है? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें क्या आ गया? रानी प्रिमल देवी। क्या आंसर आया इसका? रानी प्रिमल देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पे, मारवाड़ रा प्रगना री विगत के लेखक कौन है? ये पुस्तक जो है बार बार आपसे पूछते हैं, रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। मोहनत नैन्सी वैसे आता सबको है, बट क्वेश्चन ये रिपीट होता रहता है। नेक्स्ट आता है आपका, झालावाड़ के सूर्य मंदिर को ब्लैंक के रूप में भी जाना जाता है। ये क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे सात सहेलियों का मंदिर, सूर्य मंदिर को क्या कहते हैं? सात सहेलियों का मंदिर। ये आपकी चित्रकला से संबंधित क्वेश्चन है। उनियारा चित्रकला शैली चित्रकला की किन शैलियों का मिश्रण है? तो यहाँ पे जयपुर और बूंदी। क्या आंसर आया? जयपुर और बूंदी चित्रकला। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चित्र शैलियों का। नेक्स्ट आपका, भीम की डूंगरी एवं बीजक की पहाड़ी राजस्थान की किस सभ्यता से संबंधित है? भीम की डूंगरी और बीजक की पहाड़ी किस सभ्यता से? तो ये ऐसे क्वेश्चन जो हैं सभ्यता वाले, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये बैराट सभ्यता से है। कौन सी सभ्यता से है? बैराट सभ्यता से है, जो मौर्य काल से थी, मौर्य काल में थी, ठीक है। बैराट सभ्यता कब थी? मौर्य काल में। नेक्स्ट है आपका, जोधपुर का स्थान जो क्षत्रियों और प्राचीन राजाओं के उद्यानों के लिए प्रसिद्ध है, कौन सा है? ये आपको सबको पता है, मंडोर। कौन सा है? मंडोर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन दादू दयाल जी का शिष्य नहीं है? यहाँ पे नहीं है की बात कर रहा है, यानी कि दादू दयाल जी के शिष्य ये सुंदरदास जी थे, गरीबदास जी थे, रजब जी थे, ठीक है, और ये दादू पंथी थे सारे। लालदास जी क्या थे? जसनाथ संप्रदाय से, ये दादू दयाल संप्रदाय से, ये जसनाथ संप्रदाय से, ठीक है, और ये आपका ये शिष्य नहीं थे। तो ये है, थोड़ा सा ध्यान रखना, ऐसे क्वेश्चन रिपीट होंगे। मिलान करना है आपको, इधर क्या है आपके महल है और इधर क्या है स्थान है, ठीक है। तो हम आपको बता देते हैं कि कौन सा कहाँ पर है। मुबारक महल, मुबारक महल आ गया आपका जयपुर में। सुनहरी कोठी टोंक में। रेशमा महल, तो रेशमा महल कहाँ है? सीकर में। और एक थम्बिया महल डूंगरपुर में। आप इसका आंकलन कर लेना कौन सा है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट आपका गलत युग्म चुनिए, तो इसमें से गलत युग्म द्वारकानाथ भट्ट राग चंद्रिका, दलपत खुमान रासो, ठीक है। इसमें आपको क्या करना है, जो गलत है उसका कुंभा संगीत राज, बिल्कुल ठीक है। विजयदान देथा आशा घर नहीं, इसमें डी है ना, ये इसका क्या है, बेमेल है, यानी कि गलत युग्म है, तो इसका आंसर आ गया डी। न्यू में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? देखिए सांगा गुहिल, दूसरा आपका आता है अजय राज चौहान, बिल्कुल ठीक है। राय सिंह राठौड़, ये भी सही है। खेतड़ी सिंह, खेतड़ी सिंह, तो ये खेतड़ी सिंह ये आ जाएगा इसमें। खेतड़ी सिंह क्या है, सिसोदिया दे रखा है यहाँ पे, सिसोदिया नाम है, तो ये इसका क्या हो जाएगा, डी आंसर है वो हो जाएगा इसमें। बाकी सही है, सांगा गुहिल वंश से, अजय राज चौहान वंश से, राय सिंह राठौड़ वंश से, ठीक है। तो ये वाला भी अच्छा क्वेश्चन है। पंसारी की हवेली कहाँ स्थित है? तो पंसारी की हवेली श्री माधोपुर में स्थित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, ठीक है। कॉपर, तो यहाँ कॉपर है वो खोदरीबा, कॉपर कहाँ है, खोदरीबा में मिलान करना है। फिर आपका जिप्सम आ गया, जिप्सम क्या है, झामर कोटड़ा। जिप्सम कहाँ मिलेगा, झामर कोटड़ा, नहीं नहीं सॉरी, जिप्सम है वो जमसार में है, जमसार में। जिप्सम कहाँ है, जमसार में। सीसा, सीसा और जस्ता, तो सीसा जस्ता कहाँ पे आ गया आपका, राजपुरा देवारी, ठीक है। और रॉक फास्फेट, रॉक फास्फेट आएगा ये आपका झामर कोटड़ा, ठीक है भाई। देखो वापस इसको रिपीट करते हैं। कॉपर, कॉपर के लिए क्या चीज़ फेमस है, खोदरीबा, ठीक है। जिप्सम के लिए जमसार, सीसा और जस्ता के लिए राजपुरा देवारी, और रॉक फास्फेट के लिए झामर कोटड़ा, ये फेमस है। आपको इसी क्वेश्चन है ना, ये भी ध्यान में रखना है, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही परियोजना, कौन सी परियोजना, सही परियोजना किस बांध पर स्थित है? तो जवाई बांध पर है भाई, ठीक है, ये वाला जवाई बांध पर है सही परियोजना। काफी बार पूछा हुआ है क्वेश्चन ये भी, ये क्वेश्चन है very very important. Maharana Sajjan Singh को किस गवर्नर जनरल ने grand commander of the star of India की उपाधि दी थी? ठीक है ना, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे लॉर्ड रिपन को, ठीक है ना, महाराणा सज्जन सिंह ने, सज्जन सिंह को लॉर्ड रिपन ने किसकी दी थी, गवर्नर जनरल थे कौन, ये लॉर्ड रिपन, और इनको grand commander of the star of India ये इनकी उपाधि थी। अब आपको देखो तीन तरह से क्वेश्चन याद करना है। महाराणा सज्जन सिंह की उपाधि लॉर्ड रिपन के द्वारा दी गई, उसका क्या नाम, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। महाराणा सज्जन सिंह को ये उपाधि किसने दी, लॉर्ड रिपन ने। लॉर्ड रिपन ने ये जो उपाधि है वो किसको दी थी, महाराणा सज्जन सिंह को। तो तीन तरीके से इस क्वेश्चन को याद करके रखना है।
कुवलयमाला में कितनी देसी भाषाओं का उल्लेख है? कुवलयमाला में कितनी देसी भाषाओं का उल्लेख है? देखो अट्ठारह देसी भाषाओं का उल्लेख है इसमें, वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है। अठारह सत्तावन की क्रांति के दौरान डूंगरपुर का शासक कौन था? देखिए ये नया क्वेश्चन है, डूंगरपुर का शासक, तो डूंगरपुर का शासक उदय सिंह द्वितीय, ठीक है, क्रांति के समय उदय सिंह द्वितीय था। नेक्स्ट आता आपका, लच्छीराम की पहचान किस क्षेत्र में रही? लच्छीराम की पहचान किस क्षेत्र में ही रही? तो कुचामनी ख्याल। क्या आएगा भाई? कुचामनी ख्याल। ये काफी बार पूछा हुआ है, ये वाला क्वेश्चन भी रिपीट होता हुआ है, लच्छीराम है कुचामनी ख्याल के लिए, ठीक है। जैन तीर्थ स्थल केसरिया जी राजस्थान के किस जिले में है? जैन तीर्थ स्थल केसरिया, ठीक है, ये कहाँ है? उदयपुर में। राजस्थान में प्रतिहार वंश के संस्थापक हरिश्चंद्र की राजधानी कौन सी थी? प्रतिहार वंश के संस्थापक कौन है? हरिश्चंद्र, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और इनकी राजधानी कौन सी थी? मंडोर। नेक्स्ट आता है आपका, अलवर क्षेत्र की लोक देवी के रूप में किसे मान्यता प्राप्त है? ये वाला क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अलवर क्षेत्र की लोक देवी, ठीक है, कौन सी है लोक देवी? यहाँ पे आपका जो आंसर आता है वो जिलानी माता, ठीक है भाई, ये जिलानी माता है वो अलवर क्षेत्र की लोक देवी है, ये ध्यान रखना। कामड़िया पंथ की स्थापना किसने की थी? कामड़िया पंथ की स्थापना रामदेव जी ने की थी, ये तो खैर आप सबको आता ही है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान देसी रियासतें पॉलिटिकल एजेंट का कौन सा? तो पॉलिटिकल एजेंट की चर्चा हम वैसे पहले भी कर चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका पॉलिटिकल एजेंट कौन कौन से बे असंगत पूछा है इसमें, असंगत, ठीक है। तो यहाँ पे उदयपुर के सी एल सावर्स, सी उदयपुर के कौन है? सी एल सावर्स हैं, बिल्कुल सही है। जयपुर के कर्नल ईडन, देखो ये जो है ना पॉलिटिकल एजेंट, ये अच्छे से तैयार करके रखने हैं सबके सब, समझे ना। जयपुर के कर्नल ईडन है और बीकानेर के कैप्टन जेडी होल, ये नहीं है। कैप्टन जेडी होल किसके थे? सिरोही के थे, ठीक है। बीकानेर का कोई नहीं था क्योंकि बीकानेर का उस समय अस्तित्व में नहीं आया था वो जो रियासत थी उस समय, ठीक है। तो क्या आ गया यहाँ पे? कैप्टन जेडी होल किसके थे? सिरोही के थे। और जोधपुर का तो मैकमेसन, ठीक है ना। ये वाला क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, राजस्थान में ब्लैंक का कजली तीज का त्यौहार एवं मेला प्रसिद्ध है। तो यहाँ आपका क्या आ गया आंसर? बूंदी। बूंदी का कजली तीज का त्यौहार और उसका मेला फेमस है।
नेक्स्ट है, पूरिया नामक पात्र हिस्सा है। पूरिया नामक पात्र वो किस चीज़ का हिस्सा है? तो यहाँ आपका गौरी नृत्य नाटिका का पूरिया नामक पात्र है वो एक हिस्सा है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, राजस्थान में hydrology and water management institute अवस्थित है। कहाँ पर है हाइड्रोलॉजी? तो ये बीकानेर में है। ये संस्था कहाँ है? बीकानेर में है। जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में एक मिलियन, एक मिलियन में कितने होते हैं? दस लाख से कम जनसंख्या वाले जिले। तो दस लाख से कम जनसंख्या वाले जिले कौन से हैं? जैसलमेर और प्रतापगढ़ है, उनमें सबसे कम यानी कि एक मिलियन से कम जनसंख्या है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी तोरावाटी बेसिन में प्रवाहित होती है? कौन सी नदी तोरावाटी बेसिन में? तो कांतली नदी। ठीक है, ये शेखावाटी में है और ये कांतली नदी है वो तोरावाटी बेसिन में ही प्रवाहित होती है। नेक्स्ट है, बीसवीं पशु गणना, राजस्थान की बीसवीं पशु गणना के अनुसार सर्वाधिक पशु, तो सर्वाधिक पशु तो बाड़मेर में है। नेक्स्ट है, गोवर्धन पूजा अन्नकूट महोत्सव मनाया जाता है। ठीक है, तो इसका आपका जो आंसर है वो कार्तिक शुक्ल पक्ष को, कार्तिक शुक्ल पक्ष को गोवर्धन पूजा या फिर अन्नकूट महोत्सव मनाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा जलदुर्ग नहीं है? तो यहाँ पे जलदुर्ग भटनेर का नहीं है, क्योंकि भटनेर का दुर्ग है उसमें बड़े-बड़े मिट्टी के टीले, अब तो खैर क्या शहर बस गया वहाँ पर, मिट्टी के टीले थे तो इस वजह से ये मिट्टी का दुर्ग है वो है। बाकी गागरोन, कोसवर्धन, भैंसरोडगढ़ इनको जलदुर्ग की श्रेणी में माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? पश्चिमी रेगिस्तान रेतीला मैदान टेथिस महासागर का अवशेष है, अरावली सबसे पुरानी श्रृंखला है, दक्षिणी पूर्वी पठान गोंडवाना भूमि का विस्तार है। ये तीनों सही हैं। सिंधु नदी द्वारा उत्तर पूर्वी मैदान का निर्माण किया गया था, तो ये वाला इसका क्या है? गलत है और गलत पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से जिलों का कौन सा युग्म बबूल कत्था का प्रमुख उत्पादन क्षेत्र है? भरतपुर अलवर, उदयपुर चित्तौड़, बांसवाड़ा बारा, चूरू बीकानेर। तो इसका आंसर क्या आ गया? उदयपुर और चित्तौड़। यहाँ पे क्या है? बबूल कत्था है वो फेमस है, वो यहाँ पे उत्पादन होता है यहाँ पे। निम्न में से कौन सा काला हिरण अभ्यारण्य है? तो काला हिरण देखिए, काला हिरण ताल छप्पर, कौन सा आ गया? ताल छप्पर अभ्यारण्य। नेक्स्ट है, नदियों की लंबाई के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य गलत है?
लूणी की लंबाई, तो यहाँ लूणी की लंबाई चार सौ पचानवे बिल्कुल सही है। चंबल की एक हज़ार पचास बिल्कुल सही है। बनास पाँच सौ बारह बिल्कुल सही है। माही की है पाँच सौ छिहत्तर, कितनी है? पाँच सौ छिहत्तर है, इसलिए ये क्या हो गया? गलत तथ्य है ये। नेक्स्ट है, गोमती सागर पशु मेले का आयोजन निम्नलिखित में से किस स्थान पर होता है? तो गोमती सागर झालरापाटन। द्वितीय शाखा के समय चित्तौड़गढ़ पर किसने आक्रमण किया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, बार ये रिपीट हो सकता है। तो द्वितीय शाखा जो था चित्तौड़ के समय, तो ये जो शासक जो था बहादुर शाह है, ठीक है, और ये गुजरात का शासक था। 1535 में कब किया था? 1535 में। और यहाँ का चित्तौड़ का शासक कौन था? विक्रमादित्य राजा था, ठीक है। और रानी कौन थी? कर्मावती, ठीक है। ये चार पांच चीज जो है इसके बारे में आपको ध्यान में रखना है। द्वितीय शाखा चित्तौड़ के समय किसके समय हुआ था? विक्रमादित्य के समय। राजा बहादुर शाह जो गुजरात का शासक था। आंसर क्या आ गया इसका? सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस नृत्य में किसी भी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता है? तो यहाँ पे वालर, वालर नृत्य में किसी भी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता है। हकीम खां सूरी किसकी सेना का प्रमुख सेनापति था? तो हकीम खां सूरी जो था वो महाराणा प्रताप का जो सेनापति था, उनकी सेना थी, उसका सेनापति था हकीम खां सूरी। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, चंपारण की संधि किन राज्यों के बीच हुई थी? चंपारण की संधि मालवा गुजरात, मालवा और गुजरात, इन दोनों के बीच में चंपारण की संधि हुई। कब हुई? चौदह सौ छप्पन ईस्वी में। रूपाहली सुनहरी छपाई राजस्थान के किन जिलों में प्रसिद्ध है? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रूपाहली और सुनहरी। तो देखिए इसके अंदर जो आपका था किशनगढ़, चित्तौड़ और कोटा, तो ये इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों। नवल संप्रदाय की मुख्य पीठ स्थित है, तो नवल संप्रदाय की प्रमुख पीठ जोधपुर में है। टड्डा आभूषण कहाँ पहना जाता है? बाजू में। टड्डा कहाँ आता है? बाजू में। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थान कितने कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा गया राजस्थान को? तो कितने हैं? दस। राजस्थान में कौन सा ऊर्जा का परंपरागत स्रोत नहीं है? तो सौर ऊर्जा।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा गोवंश की नस्ल, तो देखिए इसमें आपको सुमेलित करना है। क्वेश्चन क्या पूछा है, सुमेलित नहीं है, ठीक है। राठी है उत्तरी पश्चिमी, थार पार्कर पश्चिमी, गिर मध्यवर्ती और दक्षिण पूर्वी। बच क्या गया, कांकरेज, तो ये दक्षिणी पूर्वी नहीं दक्षिणी पश्चिमी है, ठीक है। ये hamara_rajasthan है और यहाँ पे देखिए बाड़मेर ये है ना, ये वाला एरिया है, ठीक है, दक्षिणी पश्चिमी वाला, ठीक है। यहाँ पे ये सुमेलित नहीं है क्योंकि इसमें पूर्वी दे दिया, दक्षिण पूर्वी दे दिया, ये वाला एरिया दे दिया इसमें। नेक्स्ट आपका आता है उत्तर दक्षिण गलियारा राजस्थान के किस जिले में, जिले से गुजरता है? उत्तर दक्षिण गलियारा, तो ये धौलपुर से, कहाँ से? धौलपुर से। भोमट किसे कहते हैं? ठीक है, कौन सा क्षेत्र भोमट कहलाता है? तो उदयपुर और आपका डूंगरपुर, ठीक है, और सिरोही, ये जो एरिया है वो भोमट कहलाता है। नेक्स्ट है राजस्थान राज्य पर्यावरण नीति प्रथम बार, देखिए राजस्थान राज्य पर्यावरण नीति प्रथम बार, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहली बार पर्यावरण नीति कब घोषित की? 2010 में। सुमेलित करना है नदियों का उद्गम और यहाँ कहाँ से इनका उद्गम होता है, तो सोम, जाखम, बनास, सागी, ठीक है। सोम का बाबलवाड़ा पहाड़ियाँ है ना, वो नहीं है, अमरकंटक की पहाड़ियाँ हैं, अमरकंटक की पहाड़ियाँ हैं, तो वैसे क्या हो गया आपका पहला ही सुमेलित नहीं है। जाखम छोटी सादड़ी, बनास खमनोर की पहाड़ियाँ, सागी जसवंतपुरा की पहाड़ियाँ, ठीक है दोस्तों। इस तरह से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हमने क्या किया, डिस्कशन किया है। Thanks for watching.